और खबर आपको उत्तराखंड के उत्तरकाशी के सिलक्यारा से बता दें, जहां पर निर्माणाधीन सुरंग के धंसने से तकरीबन इकतालीस मजदूर सुरंग के अंदर फंसे हुए हैं, जिसमें से उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के सिरसिया थाना क्षेत्र अंतर्गत थारू बाहुल्य गांव मोतीपुर कला के तकरीबन छः मजदूर उसी सुरंग के अंदर फंसे हुए हैं। आज तकरीबन 10 दिन से अधिक का समय बीत चुका है, यानी पूरे 11 दिन बीत चुके हैं, कोई भी मजदूर बाहर नहीं निकाला जा सका है। रेस्क्यू की टीमें वहां पर लगी हुई हैं, शासन प्रशासन के लोग लगे हुए हैं, सुरंग बनाने वाली जो कंपनी है उसकी मशीनरी वहां पर लगी हुई है। इसके बावजूद भी देखा जा रहा है कि 11 दिन का वक्त बीत चुका है, लेकिन एक भी मजदूर को बाहर नहीं निकाला जा सका है, जिसके बाद जो मजदूर के परिवार के लोग हैं उनका रो रो करके बुरा हाल है। तो आपको लेकर चलते <clears throat> आपको लेकर चलते हैं श्रावस्ती जनपद के सिरसिया थाना क्षेत्र अंतर्गत थारू बाहुल्य गांव मोतीपुर कला में, जहां जिनके परिवार के लोग इस वक्त सुरंग में फंसे हुए हैं उनका रो रो करके बुरा हाल है। और लोग जो मजदूर सुरंग के अंदर फंसे हुए हैं सबकी सलामती की दुआ पूरे गांव के लोग मांग रहे हैं। तो <clears throat> आपको बता दें कि दिवाली का त्यौहार था। दिवाली के त्यौहार पर जब पूरा देश दिवाली का त्यौहार मना रहा था, जश्न मना रहा था, खुशियां मना रहा था, ऐसे में एक कंपनी है जो कि सुरंग में विस्फोट करवा करके सुरंग बनवा रही थी और अचानक देखा गया कि निर्माणाधीन सुरंग का एक मलबा बीच में ही गिर गया और उसके अंदर तकरीबन इकतालीस मजदूर जो कि हमारे पूरे भारतवर्ष के अलग अलग राज्य से, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, बिहार के अलग अलग राज्यों के मजदूर उसी में फंस गए और उसी में श्रावस्ती जिले के तकरीबन छः मजदूर अंदर फंसे हुए हैं। तो सबसे पहली जो फर्स्ट प्रायोरिटी थी प्रशासन की कि जो सुरंग में मजदूर फंसे हुए हैं उनको सबसे पहले ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाना था। तो सबसे पहले पाइप के जरिए उन तक ऑक्सीजन पहुंचाया गया, उसके बाद में खाना पानी पहुंचाया गया, बाद में वॉकी टाकी अंदर भेजा गया और उसी के जरिए मजदूर के परिवार वालों से उनकी बात करवाई गई। अंदर से जो मजदूरों की रोने की आवाज़ें आ रही, मजदूर ये कह रहे हैं जो अंदर फंसे हुए हैं कि किसी तरीके से हमको बाहर निकाल लो। ग्यारह दिन से मजदूर अंधेरे में रहने को विवश हैं। <clears throat> फिलहाल अभी जो पाइप डाली गई है उस पाइप में कैमरा भी डाला गया है। आप लोगों ने हमारे चैनल पर और ग्रुप में आप लोगों ने खबर भी देखा होगा कि एक कैमरा सुरंग के अंदर डाला गया है जिसमें सभी मजदूरों का फुटेज लिया गया है और उनके परिवार के लोगों को वो फुटेज भेजा गया है ताकि लोगों को तसल्ली हो जाए कि उनके परिवार के जो मजदूर सुरंग के अंदर फंसे हुए हैं वो सुरक्षित हैं। लेकिन इसके बावजूद भी देखा जा रहा है कि परिवार के लोगों का रो रो करके बुरा हाल है। हालांकि ये खबर लोगों को मिली है कि उनके जो परिवार के लोग हैं जो सुरंग के अंदर फंसे हुए हैं वो महफूज हैं। इससे लोगों को तसल्ली तो मिली है, लेकिन फिर भी लोग दुआ कर रहे हैं किसी तरीके से जो अंदर फंसे हुए हैं वो बाहर निकल आए। तो 11 दिन का वक्त बीत चुका है। 11 दिन से इकतालीस मजदूर पूरे भारतवर्ष के अलग अलग राज्य से सुरंग के अंदर रहने को मजबूर हैं और बहुत ही इनके जो परिवार के लोग हैं बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ में, बहुत ही ज़्यादा टेंशन में हैं। और जब लोगों को वीडियो फुटेज प्राप्त हुआ है तब जा कर के लोगों के चेहरे पर थोड़ी सी खुशी दिखाई पड़ी है, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों के अंदर एक टेंशन दिख रहा है। लोगों का यही कहना है, जो मजदूर के घर वाले हैं वो यही चाहते हैं किसी तरीके से जो बेचारे मजदूर हैं वो सुरक्षित बाहर निकल आएँ।
तो 11 दिन से वहां पर रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है और 11 दिन की रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद में भी देखा जा रहा है कि एक भी मजदूर को प्रशासन और वहां की सरकार और जो ठेकेदार हैं और जो इंजीनियर वगैरह हैं जिन्होंने ये सुरंग का काम शुरू किया, उन लोगों के द्वारा एक भी मजदूर को अभी तक बाहर नहीं निकाला जा सका है। सिर्फ पाइप के जरिए उनको खाना पानी दिया जा रहा है। एक तरीके से वो एक काला पानी की सज़ा भुगत रहे हैं, एक तरीके से वो सुरंग के अंदर कैद हैं। 11 दिन से अधिक का समय बीत चुका है, अभी तक किसी ने सूरज नहीं देखा है। धीरे धीरे जो मजदूर सुरंग के अंदर फंसे हुए हैं वो बीमार होने लगे हैं। तो ग्रेट श्रावस्ती चैनल की टीम आज थारू बाहुल्य गांव मोतीपुर कला में पहुंची है, जहां पर मजदूरों के परिवार के लोगों से हमने बात की है। लोग यहां पर प्रार्थना कर रहे हैं, लोग यहां पर दुआ कर रहे हैं किसी तरीके से सारे के सारे मजदूर सुरक्षित निकल आए। जो रेस्क्यू टीम वहां पर काम कर रही है, रेस्क्यू टीम और वहां के प्रशासन के द्वारा ये बताया गया है कि एक कैमरा अंदर भेजा गया है। कैमरे में देखा गया है कि सुरंग के अंदर फंसे हुए सारे मजदूर सुरक्षित हैं और उनके उनके परिवार के लोगों से बात भी कराई गई है, उनकी ऑडियो रिकॉर्डिंग उनके परिवार के लोगों को भेजी गई है। लेकिन इसके बावजूद भी देखा जा रहा है कि जो परिवार के लोग हैं वो रोते हुए नजर आ रहे हैं। इस वक्त आप वीडियो में देख सकते हैं, 11 दिन का वक्त बीत चुका है, अभी तक किसी भी मजदूर को सुरंग से बाहर नहीं निकाला जा सका है। जानकारी मिली है तकरीबन 100 मीटर तक मलबा गिर गया है। तीन चार तरफ से ड्रिलिंग करवाई जा रही है, वाकी टाकी अंदर भेजा जा रहा है, जिसके जरिए उनके परिवार के लोगों से बात करा दी जाती है, वीडियो फुटेज वगैरह परिवार के लोगों को भेज दिया जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी किसी को तसल्ली नहीं है। ये देखिए, इनके माता जी का एक लड़का जो है उसे सुरंग के अंदर फंसा हुआ है, किसी के पति फंसे हुए हैं, किसी का भाई फंसा हुआ है। ये बहुत ही दुखद है। तो ग्रेट श्रावस्ती चैनल लगातार दुआएं कर रहा है, जिस तरीके से घर के लोग रो रहे हैं, बिलख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं और प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं किसी तरीके से जो श्रावस्ती के छः मजदूर सुरंग के अंदर फंसे हुए हैं उनको किसी तरीके से बाहर निकाला जाए। इसी तरीके का एक हादसा तकरीबन एक साल पहले चमोली के तपोवन में हुआ था, जब श्रावस्ती के मजदूर काम कर रहे थे, लैंडस्लाइड हुआ था, जिसमें से छः मजदूर आज तक घर नहीं पहुंचे हैं, वो अभी तक लापता हैं।